नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं rashiphal september 2019 के बारे में। आज के परिवेश में हर व्यक्ति भविष्य के बारे में सोचता है, वर्तमान से ज़्यादा भविष्य के बारे में सोच करके स्वयं को चिंतित करता है कि आने वाला समय मेरा कैसा होगा, क्योंकि आने वाला समय यदि अच्छा है तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, और आने वाला समय यदि संकटग्रस्त है, आने वाला समय यदि परेशानियों का है, कोई न कोई समस्याओं का है, तो व्यक्ति ज़्यादा चिंतित रहने लगता है। और यदि किसी को मालूम हो जाए कि आने वाले समय में उसके साथ में क्या होगा तो वो मेंटली प्रिपेयर हो सकता है, उस संकट से निपटने के लिए, फाइट करने के लिए रेडी हो सकता है, तैयार हो सकता है, और संकट से निपटने के लिए जो भी संसाधन उसके पास में उपलब्ध होंगे उनका वह यूज़ कर सकता है, उपयोग कर सकता है। तो ज्योतिष का मुख्य जो उद्देश्य है वो भविष्य में झांकना ही है, और इस कार्यक्रम का उद्देश्य भी इस चैनल के माध्यम से आपके जीवन में आने वाले समय को परखना है, आपको पहले बताना है, ताकि आप समय से पहले जान करके योजना बना पाएँ और उस समय का पूरा फायदा उठा सकें। जो अच्छा है उसको और अच्छा कर सकते हैं, और जो खराब है, जो नेगेटिव है, उसको आप मिनिमम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई व्यक्ति के पास में 1 करोड़ रुपए का लिक्विडिटी है, तो जब भी उसका समय खराब आएगा वो उस लिक्विडिटी को खो सकता है, उसके साथ में उतनी बड़ी समस्याएं हो सकती है। यदि उसको पता चल जाए, कोई उससे आगाह कर दे कि आप अपनी जो लिक्विडिटी है उसको फिक्स एसेट में बदल दीजिए, अपनी वाइफ के नाम से, अपने बच्चों के नाम से कर दीजिए, तब क्या होगा, जो उसके पास में लिक्विडिटी यदि मान लीजिए 10 लाख है, 20 लाख है, उतना ही उसको लॉस हो सकता है, उतना ही वो रिस्क फैक्टर में जा सकता है। तो समय से पहले आप जान करके आप उस रिस्क फैक्टर को, उस जो होने वाले लॉस को कम कर सकते हैं। तो कोई व्यक्ति आपको, आपको पता है एक पत्थर मारने वाला है, और यदि आपको ध्यान है तो क्या होगा, आप उससे बचने के लिए अवेयर रहेंगे। आपका छोटा सा प्रयास, सिर्फ आप गर्दन को जुम्बिश दे करके या साइड में होकर के उसकी पूरी ताकत को वेस्ट कर सकते हैं, आप उस पूरी ताकत को एकदम न्यूट्रल कर सकते हैं। तो जो करने वाला था उसने तो अपना पूरा प्रयास किया, लेकिन आपकी हानि नहीं हुई। ये आपके जागरूक रहने से, आपको ज्ञान होने से और आप अवेयर रहने से उस समस्या से बच पाए, उस हमले से बच पाए। ज्योतिष का अर्थ आपको इतना ही सलाह भर देना है। आइए बात करते हैं सितंबर माह में आपके साथ में क्या अच्छा होना है। सबसे पहला पॉइंट गेन एंड वेल्थ, अर्थात आय और संपत्ति। तो सबसे पहले सितंबर माह में बृहस्पति, जो कि 11 अगस्त 2019 को मार्गी हो चुके हैं, उनकी पूर्ण दृष्टि भाग्य भाव पर, आपके लाभ भाव पर और साथ में आपकी राशि पर है। यह प्रोग्राम राशि पर आधारित है।
आप सभी दर्शक बार बार पूछते हैं कि ये कार्यक्रम लग्न पर है या राशि पर है, तो फिर मैं आपको बतला रहा हूं कि यह जो प्रोग्राम है या कार्यक्रम है राशि पर आधारित है, अर्थात जो आपका मून साइन है उस पर सारी कैलकुलेशन करके आपको बतलाया जा रहा है। तो बृहस्पति की पूर्ण दृष्टि इलेवेंथ हाउस पर है और शुक्र भी अभी आपके राशि कुंडली में धन स्थान पर है, इसलिए गेन के स्थिति में आपका समय अच्छा है, आपका समय बेटर है। और 11 अगस्त के बाद में यह समय और ज़्यादा इंप्रूवमेंट का है 5 नवंबर तक, क्योंकि बृहस्पति आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में यहाँ पर रहेंगे। तो जब तक बृहस्पति है जब तक ये सिचुएशन आपके लिए काफ़ी अच्छी है और इस माह में सितंबर में यह और ज़्यादा बेटर होने जा रही है। 17 अगस्त को जो ही सूर्य बदल करके सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे, अर्थात कन्या राशि में आ जाएंगे 17 सितंबर को, तब क्या होगा, इससे ज़्यादा बेटर स्थिति आपके सामने होगी। राशि से थर्ड सूर्य जो कि धन स्थान के अधिपति हैं, अपने से धन स्थान में जाएंगे और कुंडली में थर्ड हाउस में, सिक्स हाउस में, इलेवंथ हाउस में जो भी पापी ग्रह होते हैं, क्रूर ग्रह होते हैं, वो ज़्यादा बलवान होते हैं। तो आपके लिए सूर्य भी बलवान होगा, बृहस्पति ऑलरेडी अच्छा है, राशि से सिक्स शनि वो ऑलरेडी अच्छा है, राहु जरूर आपकी कुंडली में, राशि कुंडली में ट्वेल्थ हाउस में, वो आपको चिंतित करेगा, व्यर्थ के मानसिक द्वंद्व से आपको परेशान करेगा, अर्थात आप कश्मकश में, दुविधा में, आप वेवरिंग थॉट के साथ में, इल्यूजन के साथ में टाइम पीरियड बिता सकते हैं। इसलिए जो उपाय करना है राहु का वो मैं आपको अंत में बताऊंगा, तो इस इस कार्यक्रम के, इस एपिसोड के अंत तक बने रहिए। अब बात करते हैं संपत्ति की। तो जो भी फाइनेंशियल गेन है उसमें आपको कोई समस्या नहीं आनी है। उल्टा मैं ये बोल सकता हूँ अगस्त के मुकाबले सितंबर आपके लिए ज़्यादा बेटर है फाइनेंशियली। जो कुछ भी आपका पैसा रुका हुआ है वो भी आपको मिल सकता है और फाइनेंशियल गेन के साथ साथ में आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप होगा, आपको एप्रिसिएशन या ये बोल सकते हैं आपकी रेपुटेशन वो बढ़ेगी, आपकी गुडविल बढ़ेगी। संपत्ति के मामले में जो कुछ भी आप एफर्ट करेंगे इन्वेस्टमेंट के लिए वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होंगे, चाहे वो शेयर मार्केट में हो, चाहे वो कमोडिटी में हो, चाहे वो प्रॉपर्टी बेच करके हो या कोई प्रॉपर्टी खरीदने में हो, यहाँ पर गेन की संभावनाएं आपके लिए बहुत अच्छी है, बहुत बलवान है। सूर्य, बुध, शुक्र और मंगल ये सभी ग्रह एक साथ में सिंह राशि में विराजमान है और यों सितंबर में एक एक करके ये आगे बढ़ते चले जाएंगे। अतः सबसे पहले 9 सितंबर को बुध बदल, 9 सितंबर को शुक्र बदल जाएगा, उसके बाद 10 सितंबर को बुध बदल जाएंगे, उसके बाद में सूर्य बदलेंगे 17 सितंबर को और फिर 24 सितंबर को मंगल बदलेंगे। ये सब ग्रह आगे जाते हुए और ज़्यादा इंप्रूवमेंट देंगे।
अब बात करते हैं सुख की, पारिवारिक सुख की। उसका स्वामी शुक्र है। शुक्र 9 सितंबर को अपनी नीच राशि में आ जाएगा, राशि से थर्ड आ जाएगा। यों राशि से थर्ड अर्थात फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ तक शुक्र को गोचर में अच्छा माना जाता है, शुभ माना जाता है। लेकिन क्योंकि यह ग्रह अपनी नेगेटिव राशि में आ जाएगा तो जब तक इसके साथ में बुध नहीं आ जाते हैं, 10 तारीख को बुध भी उसके साथ में आ जाएंगे, तो यहाँ पर विपरीत राजयोग की स्थिति आ जाएगी, क्योंकि बुध उच्च राशि का है, शुक्र यहाँ पर नीच राशि का, बुध उच्च राशि का है। ऐसी स्थिति में कंट्रोल जरूर करेंगे, लेकिन क्योंकि सुख का मालिक नेगेटिव है, अपने से द्वादश भाव में है, इसलिए सुख में आपको परेशानियां आएंगी। जो भी घर के व्यक्ति हैं वो कोई न कोई बात पर आपस में उलझते हुए नजर आएंगे। आपकी माताजी का स्वास्थ्य गड़बड़ कर सकता है या आपको चिंताग्रस्त कर सकता है। यदि आपके पास कोई वाहन है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो सकता है। आपने कोई कॉन्ट्रैक्टर को अपने इंटीरियर के लिए या रिनोवेशन के लिए हायर किया है, उसको काम दिया है, वो बहुत आपको परेशान कर सकता है। या या ये हो सकता है कि ठीक करते करते अचानक से बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई, जो आपने छोटी सी स्थिति में ठीक करना था उसके लिए आपने बहुत ज़्यादा रिपेयर का काम बड़ा हो गया। कोई दीवार ठीक कर रहे थे वो दीवार ही टूट गई, या कोई पार्टीशन टूट गया, कोई फर्नीचर को आपने आगे पीछे किया, वो वो फर्नीचर पूरा आपके लिए ख़राब निकल गया पीछे से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा चेंज ही करना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में सुख की जो बात है, सुख की जो कल्पना है इस सितंबर में, वो ज़रूर आपको परेशान करेगी। फाइनेंशियली और गेन वाइज कहीं कोई परेशानी नहीं है। ससुराल से संबंध भी सुधरेंगे, फाइनेंशियल गेन भी होगा और सपोर्ट भी मिलेगा वहाँ से। आपको खानदान वालों का सपोर्ट, जो आपके खानदान का मतलब जो आपके परिवार का हिस्सा है, उनसे भी आपको सहयोग मिलेगा। अब बात करते हैं अगला सेक्टर, वो है शिक्षा। तो एजुकेशन का स्वामी मंगल है और मंगल इस समय अपने से, अपनी राशि से, मतलब अपने भाव से टेंथ हाउस पर है और कुंडली में टेंथ हाउस से वो वो त्रिकोण पर है, अर्थात फिफ्थ हाउस में है। तो जब तक मंगल सिंह राशि में है वहां तक भी मंगल शिक्षा भाव को देखता है, अपने खुद के घर को देखता है। इसलिए जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो सर्जन हैं, सर्जरी का काम सीख रहे हैं, इलेक्ट्रिकल गुड्स से रिलेटेड है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, वो काम जो सीख रहे हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई स्टूडेंट हैं, IT से रिलेटेड हैं, वो ज़रूर इस समय बहुत बेहतर परिणाम पाएंगे, अच्छा समय देखेंगे, सक्सेस उनको ज़्यादा मिलेगी। और जिन व्यक्तियों के पास में नौकरी नहीं है, जो ये टाइम पीरियड नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हैं, उनको इस समय नौकरी मिलना बहुत ज़्यादा प्रबल संभावित लगता है। संभावनाएं बहुत ज़्यादा प्रबल है। जो आप एफर्ट करेंगे वो एफर्ट आपको क्लिक करेंगे, सक्सेस देंगे।
एजुकेशन में जो पर्सन साइंस से रिलेटेड स्टूडेंट हैं, जो डॉक्टरी से एमबीबीएस कर रहे हैं या साइंस से रिलेटेड कोई एमडी कर रहे हैं, वो व्यक्ति भी इस समय अच्छा सपोर्ट पाएंगे टाइम के अकॉर्डिंग। जो भी आप इंटरव्यू देना चाहते हैं, चाहे आप आईपीएस के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं या अपनी सर्विस को चेंज करने के लिए एफर्ट कर रहे हैं, अपनी कोई अच्छी जगह ट्रांसफ़र करने के लिए एफर्ट कर रहे हैं, वो लोग भी इस समय सक्सेस हो जाएंगे, अर्थात उन लोगों को भी अपने प्रयासों में सफलता मिल पाएगी। तो शिक्षा के संदर्भ में भी, शिक्षा के क्षेत्र में भी ये सितंबर माह काफ़ी बेटर है, काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं हेल्थ की, स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य का अधिपति बृहस्पति है। बृहस्पति इस समय आपकी राशि से त्रिकोण स्थान में, जो कि बहुत बलवान पोजीशन है, और शनि भी राशि से सिक्स्थ हाउस में हमेशा बलवान रहता है, हमेशा प्रोग्रेसिव रहता है, हमेशा शुभ ही करता है। इसलिए चाहे बृहस्पति शत्रु राशि का हो, लेकिन सिक्स्थ हाउस में बैठ करके रोगों का, कर्ज का, कंपटीशन का, क्लेश का, वाद विवाद का, इन सब का नाश करेगा। तो आपके लिए सिचुएशन बहुत ज़्यादा बेटर है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है कि रोग से संबंधित आपको कोई बहुत ज़्यादा समस्याएं देखनी नहीं पड़ेंगी, या ना आपको क्लेश की, ना आपको कोई वाद विवाद की, ना कोई कंपटीशन की समस्या देखनी पड़ेगी। इसका उल्टा हो सकता है कि यदि आप कोई कर्ज लेना चाहते हैं तो इस समय सुविधा से आपको कर्ज मिल सकता है। लोगों को कर्ज के लिए बहुत ही प्रयास करने पड़ते हैं, अर्थात बैंकों के चक्कर लगाएंगे, लोगों के पास में चक्कर लगाएंगे, लेकिन यहाँ पे स्थिति आपके लिए बहुत कंफर्टेबल है कि आप आप यदि लोन लेना चाहते हैं तो आपको आसानी से मिल सकता है, चाहे बैंक से हो या चाहे कोई सर्कल से लोन हो, अपने दोस्त, मित्र, संबंधी, उनसे यदि लोन लेना चाहते हैं, अप्रोच करेंगे, वो आपको बहुत अच्छी ढंग से मदद कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छे ढंग से सपोर्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। तो सेवंथ हाउस का स्वामी आपकी कुंडली में शनि है। मैंने अभी बतलाया है कि शनि राशि से सिक्स्थ स्थान में, राशि से सिक्स्थ हाउस में सबसे ज़्यादा प्रबल शुभ माना जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। राशि से फिफ्थ हाउस में आया हुआ बृहस्पति भी गृहस्थ सुख के लिए, संतान सुख के लिए, मेंटल स्ट्रेंथ के लिए और फाइनेंस के लिए बेटर माना जाता है। तो इस समय सप्तम स्थान में, सप्तम स्थान का आप अगर सुख की कल्पना करें तो यह समय बेटर है। सिर्फ और सिर्फ ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि सप्तम स्थान का कारक ग्रह शुक्र है, वो जरूर नीच राशि में आ जाएगा 9 सितंबर 2019 को। वहाँ से जरूर सुख में कुछ कमी हो सकती है, लेकिन कोई अनबन, कोई लड़ाई झगड़ा, कोई वाद विवाद, कोई ठीक, कोई मनमुटाव, ऐसी संभावनाएं मुझे नहीं लगती है। जो कुछ भी रिलेशन में है, अटैचमेंट में है, उन लोगों को ज़रूर सावधानी रखनी चाहिए, अपनी बात को संभालना चाहिए, अन्यथा शुक्र जो नेगेटिव है, नीच राशि का शुक्र 9 सितंबर को जो आने वाला है, वो आपके प्रयासों पर धूल डाल सकता है, पानी डाल सकता है। क्योंकि यह जो शुक्र है, क्योंकि शुक्र का अर्थ यहाँ पे प्रेम प्रसंग भी है, शुक्र का अर्थ सौंदर्य भी है, सौंदर्य का कोई भी रूप हो उसकी पूजा शुक्र के माध्यम से की जाती है।
तो दाम्पत्य सुख भी आपके लिए अच्छा है, लेकिन जो अटैचमेंट में है, रिलेशन में है या प्रेम संबंधों में है, उन लोगों को जरूर सावधानी रखनी पड़ेगी। आइए अब बात करते हैं आपके कैरियर की, जीवन का जो महत्वपूर्ण हिस्सा है कि व्यक्ति रोजी रोटी के बिना जीवन कैसे चलाएगा। तो जो कुंडली में टेंथ हाउस है उसका अधिपति सूर्य है और वो सूर्य इस समय इस समय टेंथ हाउस से त्रिकोण भाव में है, सूर्य सूर्य की राशि में है और 24 सितंबर 24 सितंबर 2019 को राशि से थर्ड हाउस में चले जाएंगे। वहाँ ये और ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे, और ज़्यादा बलवान हो जाएंगे, और ज़्यादा आपको गेन दे पाएंगे। क्योंकि कर्क लगन के लिए, कर्क राशि के लिए मंगल सबसे ज़्यादा योगपूर्ण ग्रह होता है, अर्थात मंगल आपकी राशि कुंडली का की प्लेनेट है, ये बोल सकते हैं। एक केंद्र और एक त्रिकोण दोनों भाव का स्वामी मंगल है। और मंगल की दृष्टि आप देखिए कुंडली में अपने अपने स्वयं के स्थान अर्थात फिफ्थ हाउस पर है, एट्थ हाउस पर है और भाग्य स्थान पर है। तो मंगल भाग्य को प्रबलता देगा और साथ में बुद्धि को प्रबलता देगा। तो ऐसी स्थिति में जो भी आपका कैरियर है वो इम्प्रूवमेंट के स्टेज पे ही जाएगा। जो भी आप प्रयास करेंगे उसमें आपको सक्सेस भी मिल सक्सेस भी मिलेगी, गेन भी मिलेगा। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बतलाया था कि यह समय आपके गेन के लिए बहुत ज़्यादा बेटर है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, बलवान है। जो भी आप एफर्ट करेंगे आय को बढ़ाने के लिए, फाइनेंशियल रिसोर्सेज को इम्प्रूवमेंट करने के लिए, डेवलप करने के लिए, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। तो यह समय आपके लिए काफ़ी बेटर है, काफ़ी अच्छा है। जो भी आप एफर्ट कर सकते हैं वो एफर्ट आपको करने चाहिए इस समय काल में। जो बिजनेसमैन है और स्पेशली जो लैंड और building, building material, construction, hotel restaurant, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, acid, salt, paints, इससे रिलेटेड कोई भी काम करने वाले हैं, वो व्यक्ति इस सितंबर माह में बहुत ज़्यादा गेन में आएंगे, अर्थात अनएक्सपेक्टेड गेन की संभावनाएं 2019 सितंबर में है। इसके साथ ही साथ जो भी पर्सन पानी से रिलेटेड अर्थात लिक्विड से रिलेटेड काम करते हैं, लिक्विड का अर्थ यहाँ शराब नहीं है, लिक्विड का अर्थ यहाँ पे डेयरी प्रोडक्ट हो सकता है, दूध हो सकता है, यहाँ पे पानी हो सकता है, मिनरल वाटर हो सकता है, कोई जलीय पदार्थ जो भी हैं उनसे रिलेटेड काम करने वाले भी इस माह में बहुत अच्छा गेन पाएंगे। जो शनि से रिलेटेड काम कर रहे हैं अर्थात metal, medicine, chemical, petroleum product, oil fuel, petrol, gas, कोयला, service providing industries, transport, machinery, scrap, agency business, ये सब शनि के काम है। इसमें जो काम कर रहे हैं वो जरूर सावधानी रखें, क्योंकि शनि राशि से सिक्स्थ जो जरूर है, लेकिन शनि अपने खुद के स्थान से ट्वेल्थ हाउस में है। ये ध्यान रखना आपके लिए बहुत आवश्यक है।
जो नौकरी पेशा व्यक्ति हैं उनको अच्छा इंप्रूवमेंट हासिल होगा, यह बात निश्चित है। जो यदि ट्रांसफ़र के लिए एफर्ट करना चाहते हैं या कोई जॉब स्विच ओवर के लिए एफर्ट करना चाहते हैं, उनको अच्छी सक्सेस मिलने के योग हैं। सितंबर माह में आप ट्राई कीजिए तो आपको नवंबर से पहले पहले, जब तक कि बृहस्पति की दृष्टि, बृहस्पति की पूर्ण दृष्टि इलेवेंथ हाउस पर है, वहाँ तक आपको गेन के योग हैं, सक्सेस के योग हैं। अल्टीमेटली आप इंप्रूवमेंट की स्टेज पे होंगे। यदि कोई जॉब चेंज करना चाहते हैं तो ये सही समय, राइट टाइम है अप्रोच के लिए, जंप करने के लिए। और आगे क्या होगा इसकी आप चिंता छोड़ करके आगे बढ़ें, क्योंकि समय आपके लिए बलवान है। आइए अब बात करते हैं यात्राओं की, ट्रैवलिंग्स की। तो राहु विदेश यात्रा का स्वामी माना जाता है और राहु ट्वेल्थ हाउस में है। सिक्स्थ हाउस में बैठे हुए शनि की उस पर पूर्ण दृष्टि है और एट्थ हाउस का स्वामी भी शनि है। अर्थात यहाँ पे सिक्स्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस तीनों का यहाँ संबंध स्थापित हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में विदेश यात्राओं की संभावनाएं ज़्यादा बलवान हैं। जो लोग एमएनसीज में काम करते हैं, जो लोग विदेश यात्रा के लिए लालायित हैं या सोच रहे थे कि मुझे भी कभी मौका मिले, तो ये सही समय है, आप अप्रोच करिए, आपको विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है। जो लोग वीज़ा के लिए ट्राई कर रहे हैं, अर्थात अब्रॉड में पढ़ने के लिए, अब्रॉड घूमने के लिए, कोई भी कार्य के लिए, तो ये सही समय है आपके लिए आप वीज़ा के लिए अप्लाई करने का, अप्लाई करने का, या ये बोल सकते हैं कि आप जो भी एफर्ट करना चाहते हैं विदेश यात्राओं से संबंधित, वो यह, यह समय आपको सक्सेस दे सकता है, सफलता दे सकता है। और राहु जैसा ग्रह लंबी यात्राएं कराता है, अतः ट्रैवलिंग तो होगी, जो विदेश नहीं जाना चाहते हैं उनके लिए लंबी दूरी की यात्राएं हो सकती है, कोई न कोई कारोबारी यात्राएं हो सकती है, और साथ ही साथ छोटी-छोटी यात्राएं बहुत ज़्यादा अवधि में होंगी, क्योंकि बुध सबसे ज़्यादा फास्ट चलने वाला ग्रह भी है चंद्रमा के बाद में, और बुध कुंडली में उच्च राशि का होने वाला है। ट्वेल्थ हाउस का और थर्ड स्थान दोनों का मालिक, अर्थात पराक्रम का मालिक भी और ट्वेल्थ हाउस का मालिक भी, दोनों बुध, दोनों, दोनों भावों का स्वामी बुध है, जो कि उच्च राशि का होने जा रहा है। तो खर्च भी अच्छी जगह पे होगा, खर्च ज़्यादा होगा और साथ में उस खर्च से पराक्रम भी बढ़ेगा। अर्थात जहाँ भी जाएंगे वहाँ पे आपको सक्सेस मिलेगी। चाहे आप अपने पुत्र या पुत्री के विवाह के लिए, विवाह के लिए जीवन साथी देखने जा रहे हो, अपने कारोबारी यात्राएं हो सकती है, कुछ भी परचेजिंग के लिए जा रहे हैं और कोई भी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं, जो भी यात्राएं हैं वो इस समय काल में ज़्यादा बेटर ढंग से ज़्यादा सक्सेसफुल होने के योग हैं। आइए अब बात करते हैं उपायों की। तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए शिवजी की पूजा उपासना करना सबसे ज़्यादा शुभ है, सबसे ज़्यादा आप बोलते हैं यूजफुल है, लाभकारी है। तो शिवजी की पूजा उपासना में क्या कर सकते हैं कि नित्य अपनी दैनिक पूजा उपासना में शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, कोई भी शिव जी का मंत्र याद आता है, आपको याद है तो वो आप जाप कर सकते हैं, या कोई स्तुति आती है, उनका कोई स्तोत्र आपको याद है वो आप जाप कर सकते हैं। नहीं तो सबसे सर्वश्रेष्ठ है महामृत्युंजय मंत्र का जाप, वो आप जाप करें। जो भी कर्क राशि के जातक हैं वो अपने जीवन में अपने शरीर पर चांदी पहनकर रखने का एक नियम पालन करें। उससे चंद्रमा से संबंधित जो भी जो भी समस्याएं आएंगी वो आपको बहुत ही मिनिमम रूप में ही आपको इफेक्ट कर पाएंगी या आपको परेशान कर पाएंगी। महामृत्युंजय यंत्र और अपनी राशि का यंत्र अर्थात चंद्र यंत्र, इसके साथ में मोती जड़वा करके आप पहन सकते हैं। साथ साथ में जो भी जातक इनकम यदि अधिक चाहते हैं, फाइनेंशियल गेन अधिक चाहते हैं, तो वो चौंतीसा यंत्र और अपनी राशि का पंद्रह यंत्र वो भी साथ में लगवा करके पहन सकते हैं। अपनी राशि का पिरामिड जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पर रखें, उससे आपकी राशि के अंदर जो भी संभावना माइंड, बॉडी और सोल से संबंधित जो भी स्ट्रेंथ है वो आपको महसूस होगी, वो आपके अंदर आपको चार्ज करेगी और आपका दिन बहुत ही एक्टिव ढंग से, एनर्जाइज ढंग से आप उसको यूज़ कर पाएंगे, उसका लाभ ले पाएंगे। जिन व्यक्तियों को घरेलू सुख में अर्थात पारिवारिक सुख में समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, जैसा कि मैंने बोला था, तो ऐसी स्थिति में आपको शुक्र से संबंधित उपाय करने हैं। हर शुक्रवार को सफ़ेद मीठी चीज़ों का दान देना है। हर शुक्रवार की सायंकाल में लक्ष्मी जी पर सफ़ेद पुष्प चढ़ा करके उनकी पूजा आराधना करनी है। और पूर्णिमा पर यदि चंद्रमा को खीर का भोग लगा सकते हैं तो वो लगा करके वो खीर को सारे परिवार के सदस्य ग्रहण करें, प्रसाद के रूप में लें। महामृत्युंजय कवच आप धारण कर सकते हैं। अपनी राशि का भाग्यवृद्धि लॉकेट लगा करके, लॉकेट बनवा करके भी आप धारण करके आप अपने जीवन में शरीर, आपका कैरियर और आपका भाग्य तीनों को नियंत्रित कर सकते हैं भाग्यवृद्धि लॉकेट के माध्यम से। तो आप अपनी राशि के उपासना, पूजा, उपाय करके काफ़ी कुछ हद तक समस्याओं को नियंत्रित कर सकते हैं। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा यह हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाइएगा, और किस विषय पर आप और प्रोग्राम चाहते हैं और एपिसोड चाहते हैं यह भी यदि बतलाएंगे तो हम ज़रूर प्रयास करके आप तक वो एपिसोड पहुंचाने का श्रम करेंगे। हम अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश करेंगे। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने परिवार का और घर के बुजुर्गों का खास ख्याल रखें। नमस्कार, जय हिंद।